आपके अपने ही चैनल पर सब्सक्राइब और ये हमारे चैनल का मौटिव है उद्देश है दोस्तों आज हम बात करेंगे आवले के बारे में ये छोटे छोटे आवले के बारे में आप सभी ने सुना होगा जो विटामिन सी से भरपूर होते हैं लेकिन दोस्तों आज हम आज हम आपको इसके चमतकारिक फायदों के बारे में बताएंगे इसके मैजिकल हैल्प बेनेफेट के बारे में बताएंगे कि आउला कुन-कुन सी बीमारी हमें आपके लिए फायदे मन है इसका यूज आपके हैल्प को कितना फायदे मन करेगा इसके बारे में हम आपको बताएंगे दोस्त के बारे में भी हम आपको बताएंगे लेकिन दोस्तों अगर आपने वी तक चैनल को सबस्क्राइब नहीं कियो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब बटन दबाएं और बेल नोटिफिकिशन दबाएं कि सबसे पहले आपको मेरी वीडियो आपके पास सबसे पहले पोचे दोस्तों दोस्तों हर कोई आवले से परचीत है ये सबसे प्राचीन आयुर्वेदिक और शिद्धियों मेडिसिन में से एक माना जाता है शायद ही ऐसा कोई इनसान होगा जिसने अपने जीवन में कभी आवले का नाम ना सुना हो आपने इसके मेडिसिन, मेडिकली गुरों के कारार भी ये आवला काफी लोग परिये है घरे लोनुसकों में भी आवले का इस्तमाल बहुत ज्यादा किया जाता है आपने कभी न कभी आवले को अपने औशिद्धी गुरों का लाब जरूर उठाया होगा आवले में जिवाडी रोधी पशक्तत मौझूद होते हैं दोस्तों आईरवेद के अनुसार आवला एक ऐसा फ़ले जिसके अंगिन अतलाब है आवला ना सिर्फ तचा बालों के लिए फायदे मैंने बलकि कई तरह के रोगों के लिए उश्द्धी रूप का काम करता है दोस्तों दोस्तो अम दोस्तों आफले के पालों की समस्षिया में हम आवलों के फाइदे के बारे हर ओमर के लोग जूज रहे हैं। लेके मिश्रड का लेप लगाएं इससे कुछी दिनों में बाल काले हो जाएंगे दोस्तों इसके लिए आपको 30 ग्रम सुखा आवला लेना है 10 ग्रम बहेड़ा, 50 ग्रम आपकी कुछी की गिरी और 10 ग्रम लोह बस में लेने राद भर लोही की कड़ाई में भिगो कर रखें अगर कम उमरे में बाल सपेद हो रहा हैं दोस्तों तो इस लेप को रोज लगाएं कुछी दिनों में बाल काले होने लगेंगे दोस्तों और दो होती हैं तो तो अगला जो हमापको फाइदा हो बता रहे हैं आखो और मोतीयबीन में हाँले के फाईदे दोस्तों बेने फाइट आवना ने रात में लेकी चुरद को गर्म दुज से सेंवत्यरते ओर आवले की आवला उस शहद को एक साथ सेवन करने से आँखों करोशने पढता है दोस्तों। तो इसके साथ Heinoure जूड़ी बीमारें जिसे रतों दी मोतियबीन जिसी बीमारी में भी आवले से काफी लाब होता है है दोस्तों। आवला दिमाग को तेज बनाने के लिए भी काफी फायदे मन होता है हम आपको बताते हैं दोस्ता आवले में विटामीन विटामीन और खनीज का संब्रेट सोर्स तो थे जो मस्तिक्ष ब्रेन के स्वस्त के लिए बहत पॉर्ण इंपॉर्टेंट है रक्त में आईरेन की अधिक मातरा मस्तिक्ष को आक्सिजन पिदान करती है आवले में पाए जाने वाले एंटियोक्सिडेंट जो ब्रेन के लिए काफी इंपॉर्टेंट है दोस्तों आवले एक प्रभावी मस्तिक्ष टॉनिक है और इससे यादाश इसम्रण शक्ति बढ़ाने और कॉंसेंट्रेशन एकाक्रता को सुधारने में मदद करता ह है अपने दिमाग को पोशा देने के लिए आप इसका कच्छा फल खाएं दोस्तों दोस्तों अगला जो हम आपको बता रहे हैं ऐसी टीटी में आवले के फाइद है आवला बेनिफिट हाइपर एसीडिटी तोस्तां अमल पितिया हाइपर एसीडिटी आजकल आम समस्ये बन करें इससे डीटी में आपको काफी फाइदा मिलेगा दोस्तों अब हम बात करेंगे कि कैसे आवला दातों को मजबूत बनाता है आवले के यूज से आप अपने दातों को मजबूत कर सकते हैं दोस्तों भोजन खाना हमारे शरीर या बोडी का इंदन कहा जाता है लेकिन यह नहीं इंटि माइक्रोबॉयल एज़ किया ओस경ों के सक्षम होता है। इस लिया आवली कायूस करें दातों क्यडयों से बचायेymal दोस्तों दोस्तों अब हम बात करेंगे हिद्दे को स्वस्त रखने में आवले के फाइदे पेनिफिशल फाइदे ऑफ हाट तोसा आवला सेवन करने से हिद्दे को स्वस्त रखने में काफी मदद मिल सकती क्योंकि आवले के सेवन से केलिस्ट्रो कम करने में काफी मदद होती साथी आवला स्वस्ते वं मजबूत हड़ियों के लिए कैसे पायदे मन हैं दोस्तों हम आपको बताएंगे हैं दोस्तों आवला हड़ियों को मजबूत बनाने के लिए निपोड है इसमें कैशियम अच्छी मातरम पाय जाता है यह एंटी आथरिटिक्स और शिद्धी गुरों से प जम्जोर करने के लिए जिम्मदार कोशिकाएं होती हैं इस प्रकार आवला का नियमत रूप से यूज करने से हड्डियों से जूड़ी परेशानिया कम होती हैं दोस्तों देखते हैं कि आवला के इसे पेट समद्धी बीमारी यानि दस या डाइरिया में कैसे फायदा करता दोस्तों दस से बार ग्रम आवले की कॉमल पत्तों को पीस का चाच के साथ रोज सुबह शाम यूज करने से इससे आपको डाइरिया दस में काफी लाव मिलता है दोस्तों दोस्तों गठिये से दिलाए राहत आवला आवला बैनेफिट गेट रिलीव अर्थराटिक्स गठिये के जोड़ों में दर्द और सूजन हो जाता है इस परिशाइने को सबसे ज़ादा बड़े बूड़े गरस्त होते हैं इसमें 20 ग्रम सूखे आवले और 20 ग्रम गुड़ इसे 500 मिली पानी में उबाले हो और 200 मिली पानी शेश रिजान चान का सूबर शांपिये से गठिये में काफी लब मिलता है दोस्तों इस तो रहन आप नमक कर यूज सेवन ना करें दोस्तों बताएंगी कि कैसे उल्टी से दिलाए राहत आवला आवला तो गेट रिलीव फ् 5-10 ग्रम मिश्री मिलाकर यूज करें इससे हिचकी और उल्टी बंद हो जाती है 5-10 ग्रम आवले काचूर को पानी के साथ पीने से भी उल्टी में फायदा होता है दोस्तों अब हम बात करेंगे कि कर्वज में आवले के फायदे हैं आवले टोरलीव कांस्टिपेशन दोस् कब्स और कॉंस्टिपेशन में काफी लाब मिलता है दोस्तों अब हम बात करेंगे तोचा रोक में किसे फायदे मन हैं आवला आवला फो इसकिन डीसेज दोस्तों नीम के पत्ता और आवले को घी के साथ यूज करें इसे फोड़े या चोट समधी परिशानी पित की समसे ख कुछ लिए जो इसकिन होती है इसे काफी फायदा मिलता है दोस्तों आवला खाने की फायदे गले के लिए दोस्तों आवला गले की स्वास्त को रखने के लिए काफी मददकार होता है अधरक के जूस के साथ आप इसका यूस करें यह थायराइट के लिए काफी फायदे मन ह होता है आवले का रस को कटे हुए अद्रक की कुछ टुकड़ों और एक चमश शेहित के साथ मिला कर पीने से खासी और गले की जो भी समस्य होती उसमें राहत मिलती है दोस्तों अवले के फ़ादे पर डाइबिटीज के लिए दुस्तों बलेटशुगर मैनेजमेंट डाइब नेवल तेजजी से नहीुप्ता जूस्तों बिमारी को खत्रा भी कम होता है। काज मित मर्वषक्ट नोगों को होने लग पर नहीं के लाइद हूद म मुझा जा सकता है तुछू का पारफिक हिरिए। आवले के फाइदे म सर्शव ख Hoş कि नोग करेंगे कि आवले के फाइदे वजन घटाने के लिए और ऑफ भीहा लिए करने क्लिए डॉसत करने के लिए आवले का जूसाब दो तरहां से अदे नहीं है कच्चे आमले का जूस और दूसरा तरी Hm shifts लुए अबाल के अगर आपक च्चे आमले कंडिन Woah च Nine альная का पानी इनलोग्त आउनाई का बहुना पहुनाई हुए चौूकर पानी आउना kalau अभर तिक से साफ था है दोस्तों है दौसतों आफला फायदे मन है हाइब लड़ प्रिशर के लिए हम आपको बताएंगे दूस्तों हाइब लड़ प्रॉशर में हावला उचरफचान को कंट्रॉल करने के लिए कारकर हुटा है इसके साथ त品 yield वो शरीद दोनों को रहात देने का काम करता है आवले का पाउडर शेहित के साथ मिला कर खाना काफी फाइदा मन होता है दोस्तों दोस्तों हम बात करेंगे कि आवला चमकती तुचा के लिए आवला बेनिफ़ाट पॉरिस्कीन दोस्तों आवला प्रक्रती में ठंडा होने की वज़ा से तुचा की परिशाने को दूर करता है बहुती लाब दायक होता है तुचा के लिए आवला की कुछ लाब इस तरह हैं दोस्तों आवला पाउडर को चेहरे पर लगाने से महासे ठीक होते हैं आवली और महासे वाली तुचा के लिए सही करने के लिए आवला पाउडर को गुलाब जल और नीवी के रसके मिला कर फेस पेक दयार करें चेहरे को साफ करने के लिए इसका प्योग करें दोस्तों आवले में एंटी वाइरल एंटी बैक्टरियल गुर होते हैं जो तुचा को कई प्रकार के रोगों से बचाते हैं आवले में विटामिन सी के अधिक मातरा होती है जिसका ये शरीर के बिशक्त प्रदातों को निकाल का पाचन शक्ती को बढ़ाता है जिसकी वज़ा से तुचा पूरी तरह से पोशन विलता है दोस्तर हैं दोस्तों आवले के जूस का यूस करने से आपकी तुचा में निकार आता है क्योंकि इसमें एंटी ऑक्सिडेंट होते हैं जो रक्त को शुट करते हैं तो जो कई रोगों से बचाते हैं इसके साथ ही आवले का नियमे तुरूप से सेवन करने से आपके चेहरे पे जुरिया नहीं आती है, इसे एंटी एजिंग गुरॉडों के कारा है आपकी टुचा वो चमा कपर करार रहती हूं, आवला पार्डर जैतुन के तेल में मिला कर पेस्ट बनाया, चेहरे पे लगाएं दस मिनट तक रहने दें, फिर दस मिनट बात इसे दोले इस फेस्पेक्स से आपकी चेहरे की धूल और गंदिगी हटाने में आपको मदद मिलेगी फिर यह एक नैश्रल प्रेकिति क्लिंजर के रूपने कारे करता है दोस्तों दोस्तों अपने डेली लाइफ में दो चमच आवले करा सियात पीए या फेस को तुच्छा पर लगाएं दोस्तों अब हम बात करेंगे शरीर में विटामिन सी की पूरती कैसे करता है आवला दोस्तों आवले का यूस करने से कई तरह है कि विमारियों से बचा जा सकता है आयूर वेट में इसे कई विमारियों के लिए रामबार भी कहा जाता है दोस्तों आवले के विटामिन सी का एक सम्रित सोर्स कहा जाता है दोस्तों इतना ही नहीं एक छोटे आवले में दो मध्यम साइस की संतरों के बराबर विटामिन सी पाया जाता है इसमें पॉलिफैनॉल जैसे योगिक से भरपूर लोह जस्ता जैसे खनीच कैरोटीन विटामिन बी कॉंपलेक्स जैसे विटामिन रूप में कई बीमारे को दूर रख सकते हैं विटामिन सी पेलिफैनॉल से सम्रित आवला एंटियोक्सिडेंट का एक बड़ा ज्तरोध है दोस्तों शरीक से इम्यून सिस्टम को बढ़ाता है और ये कई बीमारें से लड़ने की शमता भी रखता है दोस्तों दोस्तों हम बताएंगे कि आवला खाने के सयी समय और सही तरीखा क्याары, दोस्तों आवले का आवले को जूस veya चूरन या मूरब़े की रूप में यूस किया जाता है अगर हम इसे सही लेने के सही तरीख समय की बात करें तो आवले के रस के फायदे हासिल करने के लिए आप इसे सुबह खाले पेट आवले का जूस पेने के काफी फायदे मन होता है चूरण को सुबह खाली पैट ये राग को सुने से ब atrás गरम पाने के साथ ले सकते हैं आवुले के मुरहबा जुबह सुबह खाली पैट गरम पाने के साथ खाना जादा यूसफुल होता है दोस्तों आवले खा सकते हैं यदि आप इसके रस का यूज़ कर रहे हैं तो एक चमच रस का यूज़ सेवन ठीक है लेकिन ये खुराक मुख्य रूप से स्वस्ती इस्थिती पे निद्भर करता है आवले खाने का सबसे अच्छा तरीका से खाली पेट सुबह कच्छर की रूप में खाना है दोस्तों प्रभावी परियर नाम के लिए आवले की यूज़ करने के मतला को पेता लिस मिनिट तक चार कॉफी दूद ना पियां आवले का प्रकेति खटा होता है दूद इत्पातो अगर आपको वीडियो पसना आए तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें शेयर करें कमेंट करें थैंक यूज़ करें थैंक यूज करें तो यूज़ करिएल